आज हम पढ़ेंगे उच्छे दरों पर करारोपन के प्रभाव लेफ़र वक्र अब ये तक हमने बढ़ा कि करारोपन के क्या प्रभाव पढ़ते हैं और एक अच्छी करव नडाली के क्या क्या विशेशताय होनी थी आज हम लेफ़र करव के बारे में पढ़ेंगे ये मोस्ट इंपोर्टेंट आपका टॉपिक है ये इस पर कई बार क्योशन आया हुआ है चाहिए शोर्ट नॉट में हो ये लंबाय प्रेशन हो और एवन कॉम्पेटेशन एड़्जाम्स के अंदर भी ये ट्वर्शन पूछा जाता है कि लेफ़र करव का संबंद किस से है तो आप इसको जो वीडियो को ध्यान पूर्वट सुनिएगा उची दरों से करारोपन के कारण कारिय करने बचत करने की योट्यता कारिय करने बचत करने की इच्छा तथा आर्थिट साधनों के इस्थाना अंत्रंट पर व्या वादत्ता में गदी हींता, बच्चतों में कमी, करोटी चोरी तता मंदी जैसी समस्याओं को जनम देता है यही कारण है कि उची कर दरों के प्रेणना संबंदी प्रभावों को लेकर 1980 के दशक में वित्वेद्वानों में काफी विवाद हो उत्पनुआ विवाद क्यों उ सप्लाई साइड की जो एकनॉमिस्त है यह अस्य और नभी रिदशक की बाद है इन्होंने यह सिद्ध करने का प्रियास किया सप्लाई साइड एकनॉमिस्त ने के करोटी उची दरों से करदाताओं की क्राम करने की प्रेणनाओ पर दुश्प्रभाव पड़ता है एट सीमा अधर छेत्रों में स्थाना अंत्रण तथा करों में चोरी आधि कहीं समस्याओं का जनम होता है अर्थार्थ उची दरों से जब कर लिए जाते हैं तो उसका आप कह सकते हैं कि बुरा पटशी यह हैं कि लोग उन करों से बचनी की कोशिश करते हैं ठीक है और जब उची दर आपने व्यापार में रिस्क ना ले आते हैं पूर्ती पच्छ के अर्थिशास्त्रियों ने करकी दरों को घटाने का समर्थन किया जिससे कुल कर राजस्व में व्रदीटी जा सके इन्होंने सप्लाइज साइड एकनॉमिस्ट ने किस तरीके से इस चीज को प्रुफ किया कि क आर्थर लेफर और उनी के नाम से इस कर्व का नाम बना है लेफर कर्व लेफर वक्र और इनके द्वारा क्या कहा गया है कि करोटी सीमांत दर और कुल कर राजस्व में पारस्परिक संबंद होता है और इसी कारण जो ये कर्व जो बनता है वह कर्व का नाम लेफर वक्र कह आप यहां डाइड़ाम देठे़े लिए जिसकों पर प्रतिशत में लिया गया है अब आप यहां देठे़े जैसे जैसे करकिदर में प्रतिशत पृद्धी है जैसे कि 25 प्रतिशत से बढ़ा कर पचास प्रतिशत 50-75% तो आप ये देखिए कि maximum जो कर 100% किया गया वहाँ उस tax rate पे tax revenue कितना हो रहा है शुने यानि मैं बात कर रही हूँ इस point की इस point पे आप देखिए कि tax rate कितना हो रहा है tax rate आपके हो रहा है शुने tax revenue tax rate जब आप आपका 100% होता है उस समय आपका tax revenue कितना हो रहा है शुने और यही tax revenue जब आपने शुने rate कर रखिए करो की करो की शुने दर पर उस समय भी आपका जो tax revenue है वह शुने हो रहा है यानि करो की उची दर और करो की बिलकुल दर ना होने पर tax revenue जो हो रहा है वह समान है आप इसमें ये भी देखिए कि जैसे जैसे करकी दर बढ़ाई जा रही है जैसे कि 25 परसेंट फिर 50 परसेंट तो आप यहां देख पा रहे हैं कि करकी दर बढ़ाने से करराजस्व में व्रद्धी हो रही है कर राजस्व कैसे निकलेंगे कर राजस्व का formula है आप यहां पे कर राजस्व into tax rate ठीके ना कर राजस्व into करदर तो इससे आपको क्या प्राप्त होगा इससे आपको कुल कर राजस्व की प्राप्ति हो जाएगे ठीके तो मैं यह कहूँ आप यहाँ पे 0 से 25 ठीके और OR1 यह पूरा का पूरा आप यह जो रेक्टिंगल बन रहा है आयत सा इसको गुणा कर देंगे तो आपको tax revenue प्राप्त हो जाएगा इसी तरीके से जब आप 50% करेंगे तो इस आधार पे आप यहाँ पे 8 तक गए तो यह पूरा का पूरा जो आपने यह रेक्टिंगल आयत लिया है यह पूरा आपका tax revenue कहलाता है ठीक है तो जैसे जैसे आपने tax की rate बढ़ाई है वैसे वैसे revenue collection हुआ है बढ़ा है धीमी घती से बढ़ा है या घती उधर से बढ़ा है लेकिन बढ़ा है इस्ते बात देखिए जै जैसे ही 50% आपने tax rate कर दी है तो वहाँ पर आपको maximum tax revenue collection हुआ है revenue का collection सबसे maximum देखिए R4 OR4 प्राप्त हुआ है इस OR4 को आप 0 से 25 वाले इसमें into करेंगे तो आपको यह पूरा area प्राप्त होगा यानि वो area क्या है OR4 R 50 यह पूरा area प्राप्त होगा यह tax revenue को बता रहा है तो इस तरीके से आप देखिए कि tax rate आपकी जब 50% रखे जाती है तो revenue आपका maximum रहता है इसके बाद में भी अगर आप tax rate बढ़ाते हैं 50 से बीचे तरह आगी कर रहे हैं तो आप यह देख सकते हैं कि tax revenue जो हमें प्राप्त हो रहा है वह कम होता जाता है और जैसे ही 100% कर रहे है revenue collection जो हुआ है वह बिलकुल आपको देखिए यहां शुन्य दिखाया जा रहा है तो इससे क्या समझा रहा है लेफर कर्व का शेप आप देखिए यह उल्टा यू शेप भी कह सकते हैं से आप यहां भी शेप में दिख रहा है लेकिन यह उल्टा यू भी होता है और अगर आप व्यावारिक प्रमान देखा जाता है लेफर कर्व का तो आप डाइगरम दो देखिए जिसमें लेफर कर्व की शेप किस तरीके से बताई जा रही है यह पहले बढ़ रहा है ठीक है बढ़ने के बाद में मैट्जिमम पइंट पे जाने के बाद यह नीचे गिरता तो हम यहां क्या समझ पा रहे हैं हम समझ रहे हैं कि जैसे जैसे कर्की दर्मी व्रदी करकी जाती है कर्राजस्व में कमी होती जाती है ठीक है और एक निश्चित आदर्श सीमा के बाद कर्की दर्मी व्रदी कर्राजस्व में कमी लाईगी और आदर्श सीमा तक पहुचने से पूर्व कर की दर मिव्रधी कर राजस्वे में घड़ती दर से व्रधी करेगा, यानि मैं कह सकती हूँ कि 0 से 50 तक में तक में अगर आप tax rate बढ़ाते हैं तो revenue बढ़ता जाता है लेकिन 50 से 50 के बात में अगर आप बढ़ाते जाते हैं tax rate 50 से 100, तो revenue collection काफी दफ़े आया हुआ है और बच्चे काफी इसको गलत भी कर देते हैं आपके माइनर सी मिस्टेट से आपका पुरा का पुरा अंसर गलत हो जाता है तो लेफर कारव को आप रट लीजिए कि इस ता संबंध टैट्स रेड और टैट्स रेविन्यू से है ठीक है आगे इसम इसलिके से शेप इसकी जड़ती है और आपको ध्यानों कि अमरिका की जो राश्ट्रपती रहे हैं रोनाड रेगर उन्होंने अपने कारिकाल के दोरान टैट्स रेट में कमी करके टैट्स रेविन्यू बहुत ज्यादा कलेक्टि किया था उन्होंने भी यही पद्दती भारत में लेफरवक्टि की अवधारणा चूटी हमने देठी लिए हैं कि करकी दरों में कमी करने से कर राजस्मों में व्रदी की जा सकती हैं भारत में भारत सरकार ने भी करसुधारों के अंतरगत पिछले एक दर्शक में चार प्रमुख कर कौन-कौन से आयकर, नेगमकर पादन शुल्क और सीमा शुल्की की दरों को काफी सीमा तक गठाया है और इसका गठाने का परिणाप आप इस टेवल में देच सकते हैं आप यहाँ देखिए रेविन्यू कलेक्शिन कितना हो रहा है टेट्स रेविन्यू अब इसमें एक चीज और देखिए आप आप प्रत्यक्ष करों की मुकाबले प्रत्यक्ष करों की प्राक्तियों में अधिक तिवर गति से व्रदी होना राजकोशिय सुद्रड़ता का परिचायक होता है यानि आप प्रत्यक्ष करों से जादा टेट्स रेविन्यू कलट कर पा रहे हों तो ये कहीं ना कहीं आपकी फिस्ट कल सॉलेडिटी को बता रहा है कि राजपोश ये नीती हमारी सुद्रड है या राजपोश ये नीती बहुत अच्छे तरीके से चल पा रही है भारत में लेफर कर्विकी क्रियाशी इलता को सकल घरेल उतपाद के संधर्म में कर उतपलावता गुणांक से भी प्रमानित किया जा सकता है अब आप यहां कर उतपलावता गुणांक को देच सकते हैं ये अलग-अलग टेट्स के संबंद में अलग-अलग है करार ओपन के सामाजिक प्रभाव इस सामाजिक समानता सामाजिक समानता स्थापित करने में मदद मिलती है जब हम प्रगतिशील करार ओपन करते हैं तो चुकी आप धनवान व्यक्ति से अधिटेट्स लेपाते हैं और निर्धन व्यक्ति से कम टेट्स लेते हैं या उसे टेट्स से एडजम्ट करते हैं या फ्री करते हैं टेट्स से तो इससे कहीं न कहीं समाज में समानता आती है नेट्स्ट है सामाजिक नियाए जब करारोपन से आप विशमता को दूर करते हैं यानि कि जब आप टेक्स लेते हैं धनवान वेत्ती से टेक्स लेते हैं और उस टेक्स का उपयोग निर्धन वेत्तियों के हितों के लिए करते हैं तो इससे कही न कहीं सोशल जस्टिस की प्र आवा मिलता है करार ओपन से चूटी जब समजित समानता आती है समजित न्याय आता है तो अवसरों की समानता आती है वर्ग संघर्ष का समापन होता है और आर्थित समानता समाजित समानता को या समाजित प्रगति को बढ़ावा देती है और समाज दे सभी वर्गों का उत्थ होता है समाज का नेतिक उत्थान जब आप देखिए नेतिक या वांचनी चीजों में आप टेक्स ज़्यादा लगाते हैं जैसा कि मान लीजिए शराब के उपर अपने टेक्स रेट ज़्यादा कर दी है तो शराब का प्रडेक्शन कम होगा और शराब के उत्पादन में लग प्रडेक्शन की जाएगी तो वह कहीं न कहीं उनके लीविंग स्टंडर्ड को बढ़ाएगी तो यह इस तरीके से मॉरल डवलप्मेंट भी करती है टेक्स स्ट्रक्चर आपका आगे हम देखते हैं करारोपन के राजनीतिक प्रभाव करारोपन से राजनीतिक चेतना जाग क्योंकि जो व्यक्तिक कर देता है यह भी ध्यान रखनी की कोशिश करता है कि हमारे दुवारा दिये यह टेक्स से गौवर्मेंट क्या क्या कारे कर रही है क्या वह है इसका मिस्यूज कर रही है क्या वह है इसका वेस्ट कर रही है या क्या इसका सदुपयोग किया जा रहा ह next है नेतित सुरक्षा, करारोपन से सरकार जैसा कि आपको पता ही है कि करारोपन सरकार की आय का प्रमक्ष उत्थ होता है करारोपन की अभाव में सरकार की पास में क्या है कि income कम रह जाएगी अब जब income कम होगी तो वह किस प्रकार से security कर पाएंगी तो डिफेंस करने के लिए भी उनको पैसा चाहिए और वो पैसा कैसे आएगा टैट्स के तुरू आएगा तो कहीं न कहीं हमारी सुरट्षा के लिए भी कर दिये जाते हैं नेट्स है करारोपन से राजनितिक स्थाइत्व और सुद्रड़ता बढ़ती हैं अगर करारोपन किया जाता है तो अर्थ विवस्ता में उत्पादन, वित्रण, उपभोग, आर्थिक क्रियाओं में अनुकूल परिवर्तन लाकर सरकार देश में राजनितिक स्थाइत्व और सुद्रड़ता इस्थापित कर सकती है और अगर करारोपन ना किया जाए और देश में विश्मता बढ़ने, उत्पादन और उपभोग, अवांचित दिशा में कतिशील ना होने पर राजनितिक इस्तती बिगड़ने का भेर रहता है नेट्स है राजनितिक शांती, अगर सरकार जनता की करदान शुमता से भी अधिक करारोपन करें तो राजनितिक विरोध बढ़ेगा, सरकार की अलोचुना होगी, सब्तादारी अदल को विरोध का सामना करना पड़ेगा, जबकि नियायजित कर से देश में शांती वे सुर सरकार को रेवेन्यु प्रापत होता है, अपीतु आर्थिक विक्तास, रोजगार व्रति, आर्थिक समानता और स्थायत्व का भी यह एक महत्वपुन शुरृत है, इस subscribers राजनितिक प्रभाव भी है, सामजिक प्रभाव भी है, नेतिक प्रभाव भी है करारोपन की, और अ आजका आपका असाइन्मेंट है लेफर वक्र पर आपको एक टिपणी लिखनी है संचब्द ये टिपणी आप पचास से शोशब्दों में लिख के मुझे किसी भी मात्यम से भेज सकते हैं आज टेली इतना ही धन्यवाद